गुड मॉर्निंग एवरीवन आज हम पढ़ेंगे अयोगवाह एक्सेप्शनल वोवल्स अब इसके लिए पहले हमने जो लास्ट वीडियो में पढ़ा था, उसका हम एक बार रिवीजन कर लेते हैं, उसको एक बार देख लेते हैं ताकि आपको ये आसानी से समझ में आ जाएगा। तो हमने पहले उस पढ़ा था पिछले वीडियो में वर्ण। वर्ण किसे कहते हैं? वर्ण क्या होते हैं? जैसे क, ख, ग, घ, ये सारे क्या होते हैं? ये वर्ण होते हैं। मतलब जिनके भाषा की सबसे छोटी इकाई जिसके टुकड़े नहीं किए जा सकते, उसे वर्ण या अक्षर कहते हैं। जैसे शब्द है कमल, उसके तो हम टुकड़े कर सकते हैं, लेकिन वर्ण है का, इसके हम टुकड़े नहीं कर सकते। और वर्ण के दो प्रकार होते हैं, स्वर और व्यंजन। अब अ से लेके औ तक, यहाँ देखेंगे हम औ तक, औ से औरत तक ये अंग और आहा यहाँ नहीं है। स्वर तो ये अ अ से लेके औ तक के जो वर्ण होते हैं वो क्या कहलाते हैं? वो स्वर कहलाते हैं। और क से लेके ह तक के जो वर्ण होते हैं वो व्यंजन कहलाते हैं। इनकी संख्या होती है तैंतीस, थर्टी थ्री। और स्वर की संख्या क्या होती है? इलेवन या हिंदी में ग्यारह। ठीक है, अब इसमें यहाँ पर कौन से वर्ण दो बचते हैं? अंग और आहा। तो आज हम उन्हीं को पढ़ेंगे। अंग और आहा। अब ये जो दो वर्ण हैं, ये ना तो स्वर में आते हैं ना व्यंजन में आते हैं। ठीक है, तो इनको हम कहते हैं अयोगवाह, एक्सेप्शनल वोवल्स। अंग, अब अंग के जो मात्रा हम पढ़ते हैं जब बारह खड़, तो हम किस तरीके से लिखते हैं अंग को? इस तरीके से। इस और एक तरीके से यहाँ इसके नीचे ये चंद्र के आकार का हम निशान लगा देते थे और इसके ऊपर ये बिंदी, तो इसको कहा जाता है चंद्र बिंदु। अब जो एक बिंदी वाले शब्द होते हैं वो अनुस्वार होते हैं और जो चंद्र बिंदु वाले होते हैं वो अनुनासिक होते हैं। अनुस्वार जो शब्द होते हैं इनका जैसे देखेंगे हम कंगन, इनको बोल के देखेंगे तो इनका उच्चारण किससे होता है? नाक के द्वारा किया जा रहा है। झंडा, बंदर, इनका जिनका उच्चारण नाक के द्वारा किया जाता है वो शब्द कौन से कहलाते हैं? अनुस्वार। और अनुनासिक अंग की बिंदी वाले शब्द, इनको बोलेंगे हंस, चाँद, आँख, ऐसे ये चंद्र बिंदु वाले शब्द होते हैं। इनका उच्चारण जब हम करते हैं तो हमें प्रतीत होता है क्योंकि हमारी ध्वनि मुख से और नाक से दोनों से ही निकलते उच्चारण प्रतीत होता है, इसका निकलती प्रतीत होती है इसकी ध्वनि। तो ये कौन से वर्ण शब्द होते हैं? ये होते हैं अनुनासिक, ये अनुनासिक हैं। अब उसके बाद ये तो हो गए अंग वाले। अब यहाँ आहा, ये इस तरह का चिन्ह हमें किन शब्दों में दिखता है? प्रातः, अतः, और इस तरह के शब्द कहाँ इस्तेमाल किए जाते हैं? आप अभी जब आप नेक्स्ट क्लास में आएँगे वहाँ पर आप देखेंगे तो ये शब्द संस्कृत में विसर्ग शब्दों का प्रयोग जो होता है, इनका प्रयोग संस्कृत के तत्सम शब्दों में किया जाता है। तत्सम शब्द होते हैं उनमें विसर्ग का प्रयोग किया जाता है। इसका उच्चारण क्या होता है? अह। जैसे प्रातः, अतः, ये ये सारे शब्द जो जिनके अंत में ये अह चिन्ह, अंग का चिन्ह होता है, उसको वो विसर्ग कहलाते हैं। और इनका प्रयोग कहाँ किया जाता है? इनका प्रयोग संस्कृत के तत्सम शब्दों में किया जाता है। अब इसके बाद में हम पढ़ेंगे सयुंक्त व्यंजन। अब सयुंक्त व्यंजन, सयुंक्त व्यंजन कौन से होते हैं? अब का से लेके हा तक तो हमने पढ़ा, वो वर्ण क्या हुए? व्यंजन। अब उसके अलावा कौन से वर्ण छूट जाते हैं? छा से क्षत्रिय, त्रा से त्रिशूल, श्रा से श्रमिक और ज्ञा से ज्ञानी। ठीक है, अब ये वर्ण जो हम देखेंगे तो ये छा, छा किससे मिलकर बना है? ये क और श, इससे मिलकर, इन दो व्यंजनों से मिलकर ये शब्द, ये वर्ण बना है। उसके बाद त्र, त्र, त और र से मिलकर बना है। श्र, श, श और रा से, और ज्ञा मिलकर बना है ज और अंग आ से, ज्ञा से ज्ञानी। अब इनको यहाँ देखेंगे हम कि ये दो व्यंजनों से मिलकर बने हैं। तो ये दो व्यंजनों से मिलकर जो वर्ण बनते हैं वो संयुक्त व्यंजन कहलाते हैं। तो दो, दो चीज़ें पढ़ी हमने, एक तो अयोगवाह और दूसरा संयुक्त व्यंजन। ये जो अयोगवाह अयोगवाह है वो ये ना तो स्वर में आते हैं ना ही व्यंजन में आते हैं, उनको अयोगवाह, उन वर्णों को अयोगवाह कहा जाता है। और संयुक्त व्यंजन किसे कहते हैं हम? जो दो व्यंजनों के मेल से बने होते हैं उनको हम संयुक्त व्यंजन कहते हैं।